सब्सक्राइब कीजिए द परफेक्ट क्लासेस चैनल को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
स्टूडेंट्स, आप सभी का आपके चैनल द परफेक्ट क्लासेस में स्वागत है। Directorate of education GNCT of Delhi की वर्कशीट नंबर 24 डिस्कस कर रहे हैं बच्चों। क्लास सिक्स की वर्कशीट है, सब्जेक्ट इंग्लिश है। 29 सितंबर 2021 की वर्कशीट है। Think of some special days in an year when people fly kite, also colour the given kite. आप उन दिनों के बारे में सोचिए जब लोग पतंग उड़ाया करते थे, कुछ स्पेशल दिनों पर, जैसे 15 अगस्त हो गया बच्चों या मकर संक्रांति हो गई, और आप कलर भी कीजिए। तो ये आपको एक ऐसी पतंग बनानी है और उसमें कलर कर देना है, ठीक है। अब आगे देखते हैं। Complete the following sentences with the help of words given in the box. तो आपको इन बॉक्सेस में से देखकर यहाँ पर फिल करने हैं। तो ए न्यू काइट, ठीक है, यहाँ आ जाएगा न्यू, इसमें ये न्यू आ जाएगा, ए न्यू काइट, ठीक है। New kite looks bright in the sky, एक नई पतंग आसमान में बहुत चमकीली दिखाई देती है। इट डिप्स एंड डाइव्स, ये गोता लगाती है। It pulls its string and flies like, ये अपने धागे को खींचती है पतंग और तरंगों पर उड़ती है। कैसे उड़ती है? जहाज की तरह। तो ये हो गया सेकंड, ठीक है। नीचे से देखकर भी लिख सकते हैं आप, मैं फिल भी कर रही हूँ, फिर भी आप बॉक्स में से देख के मैं नंबर डाल रही हूँ तो उसमें से देख के लिख सकते हैं। शिप आएगा। The winds help its rides and reach the maximum height in the sky, ठीक है। इसमें आ जाएगा थ्री में हाइट। तो क्या लिखा हुआ है कि जो हवा होती है वो इसकी मदद करती है इसे उड़ने में और इसे आसमान में ऊंचाई तक पहुंचाती है। तो यहाँ आ जाएगा बच्चों H E I G H T height, मतलब ऊंचाई तक पहुंचाती है। The kites rests at the top in the sky, पतंग बिल्कुल टॉप पर जाकर आसमान में ऊपर जाकर आराम करती है। व्हेन द विंड्स फॉल, जब हवा रुक जाती है चलनी, ठीक है। तो यहाँ आ जाएगा विंड, तो ये फोर हो गया, ठीक है, ये फोर हो गया, ये आप फोर में फिल कर देंगे। नेक्स्ट है यू विंड द स्ट्रिंग, यहाँ आ जाएगा string, S T R I N G, ये हो गया पांचवा, ठीक है। Of the kite when it slacks, जब आप धागा पकड़कर खींचते हैं हवा में तो ये पतंग ऊपर जाती है। When a new wind you unwind it again, तो इसमें क्या आएगा, जब एक नई हवा चलती है, ठीक है, या बहती है, तो यहाँ आ जाएगा blows, B L O W S blows, you unwind again, तो आप इसे दोबारा उड़ान देते हैं। The new wind fills the wing wings of the kite, और नई हवा फिर से उसके पंखों में भर जाती है पतंग के, विद एयर, हवा के साथ। तो सातवें में आएगा air, and is got goes again, गोज अप अगेन और ये दोबारा से ऊपर चली जाती है। तो ये भर लेंगे, फर्स्ट में आएगा न्यू, ठीक है, यहाँ पर भी लिखा हुआ है फर्स्ट में न्यू, सेकंड में शिप, ये रहा, थर्ड में हाइट, फोर्थ में विंड आएगा, फिफ्थ में स्ट्रिंग आएगा, सिक्स ब्लैंक में आएगा ब्लो, सेवन्थ में एयर। अब नेक्स्ट देखते हैं, match the word from the poem in their meaning. तो बच्चों इसमें मैच करना है, ठीक है। आप देखो कॉलम ए को कॉलम बी से, क्रेस्ट बोलते हैं द हाईएस्ट पॉइंट, तो इसे हम इससे मैच कर देंगे, ये हो गया वन। और रेजिडर बोलते हैं टॉर्न, फटा हुआ, इससे इससे मैच कर देंगे, ये दूसरा हो गया। फ्लैप्स मिस होता है फड़फड़ाना, फ्लटर करना, ये तीसरा हो गया। और स्लैक का मीनिंग होता है लूज, ढीला पड़ना, तो ये इससे मैच कर देंगे, ये हो गया चौथा। ये मैचिंग कर लेंगे आप लोग ऐसे। फिर नेक्स्ट है pick and write the rhyming word with the help of poem. तो आपको क्या करना है फिर, ये पोएम करनी है आपको, ठीक है, ये भरना है। पिक एंड राइट द, इनके राइमिंग वर्ड्स आपको भरने हैं। तो न्यू का क्या हो जाएगा ब्लू, ब्लोज का क्या हो जाएगा बच्चों goes, जी ओ ई एस, ये जी कर लो आप, गोज। टेल का हो जाएगा sail, S A I L, sail हो गया। सी का हो जाएगा tree, T R double E tree. Read the stanza from the poem and answer the question. देखो, how bright on the blue is the is a kite when it's new. पतंग कितनी चमकीली दिखाई देती है नीले आसमान पर जब ये नई होती है। When dip and dip it snaps its tail, जब ये ऊंचाई पर गोता लगाती है इसकी पूंछ को खींचा जाता है। Then soars like a ship with only a sail, और पतंग जो है बिल्कुल, अ, जाती है, मूवमेंट करती है। एज ओवर टाइड्स, तरंगों के बीच में, ऑफ विंड्स इज राइट्स, जब हवा इसे झुकाव देती है। क्लाइम्स टू द क्रेस्ट, ये सबसे ऊंची चोटी पर चढ़ जाती है। Of a gust and pulls then seems to rest, और ये जब ऊपर जाती है तो रेस्ट करती हुई दिखाई देती है। तो बच्चे यहाँ पर हमें ऑप्शन भी दिए हुए हैं, क्वेश्चन पूछे हुए हैं, वेयर इज द काइट, तो आप क्या लिखेंगे, the kite is in the sky, ठीक है, ये हो गया आपका answer. What does the word soar means, तो सोर मीन्स आप लिखेंगे S O R E, soar means मतलब ऊपर जाना, ठीक है, राइज, ये लिख देंगे। Why does the kite soar high, तो आप लिख देंगे ड्यू टू, फिर आप ये लिख देंगे due to the power of the wind, ठीक है, पावर ऑफ विंड के कारण। What happens when the wind falls, तो इसमें यही आंसर लिख देंगे आप।
When the आप लिख देंगे यहाँ पर, यहाँ पर लिखेंगे when the wind, फिर देखो यहाँ पर लिखेंगे आप विंड और फिर लिखेंगे यहाँ पर falls, F A double L S, फिर उसके बाद यही लिख देंगे the kite seems to rest. Next, next है state a pair of rhyming word in the given stanza. ठीक है, तो एक स्टेंजा लिखना है तो आप लिख देंगे C R E S T crest और एक लिख देंगे राइमिंग वर्ड हो गया ये आर ई एस टी रेस्ट। तो आपकी वर्कशीट कंप्लीट हो गई। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.